हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। तो आज हम लोग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं meg05 का, जो कि है Structuralism. तो ये जो है, अ, meg05 में ब्लॉक 7 जो डीकंस्ट्रक्शन का ब्लॉक है उसमें फर्स्ट यूनिट है Structuralism. तो Structuralism की हम जो है हिस्ट्री देखेंगे, इसका ओरिजिन देखेंगे और किसने इसमें जो है बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया है और इसकी, अ, स्टार्ट कहाँ से हुआ है, तो वो सब हम देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको Structuralism होता क्या है वो बता देती हूँ बेसिक सा। तो Structuralism को समझने के लिए सबसे पहले हमें जो है स्ट्रक्चर क्या होता है ये जान लेना जरूरी है। तो I hope everyone knows that what is structure. मतलब स्ट्रक्चर क्या होता है, एक ढांचा होता है, हर चीज़ का एक जो ऑर्डर और अरेंजमेंट होता है उसको स्ट्रक्चर बोलते हैं। जैसे इस दुनिया में जो है हर चीज़ का स्ट्रक्चर होता है। फॉर एग्जांपल एक घर की दीवार हो गई, उसका स्ट्रक्चर होता है, वो छोटी-छोटी ईंटों से बनी होती है। जो यू-, ईंटें होती है उनको हम यूनिट बोलेंगे, छोटी-छोटी। जैसे एक पेन होता है उसका भी एक स्ट्रक्चर होता है, उसमें जो है रिफिल होती है, स्प्रिंग होता है, उसकी एक बॉडी होती है, तब जा करके वो जो है एक पूरी यूनिट बनती है स्ट्रक्चर। सोलर सिस्टम हो गया, हमारी बॉडी हो गई, हर चीज़ का स्ट्रक्चर है। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि हम जो है लिटरेचर में, अ, क्यों यहाँ पर स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, लिटरेचर में स्ट्रक्चर का क्या काम है। तो अगर आपने जो है मेरी meg05 की एरिस्टोटल की वीडियो देखी होगी स्ट्रक्चर ऑफ ट्रेजेडी, तो उसमें भी आपको पता चल, चला होगा कि जो ट्रेजेडी होती है उसका भी स्ट्रक्चर होता है। तो ये जो Structuralism टर्म है ये लिटरेचर में कोई नई टर्म नहीं है, जो literary Theory है उसमें कोई नई टर्म नहीं है, ये सदियों से चलती आ रही है, बहुत पुराने टाइम से। एरिस्टोटल ने तो मतलब, अ, सालों पहले ये जो स्ट्रक्चर ऑफ ट्रेजेडी था ये दिया था एंशिएंट ग्रीस के टाइम में। तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो Structuralism है ये इंग्लिश लिटरेचर में जो है literary Theory का पार्ट है, और ये सिर्फ और सिर्फ जो है literary Theory में ही नहीं आई थी। ये जो मूवमेंट थी, ये जो Structuralism था एक इंटेलेक्चुअल मूवमेंट थी एक तरह से, मतलब एक लहर थी। तो न-, ये जो थी linguistic में आई थी, linguistic होती है किसी लैंग्वेज की स्टडी करना, अ, एंथ्रोपोलॉजी में आई थी मतलब ह्यूमन, अ, की स्टडी करना, और, अ, literary Theory में आई थी, मतलब बहुत ही ऐसी फील्ड में ये जो मूवमेंट थी ये चली थी। इसका इन्फ्लुएंस बढ़ा था 1950 से लेकर के 1960 के बीच में। तो, अ, लेकिन हमें जो है, अ, Structuralism के पीरियड को जानने से पहले हमें जो है न्यू क्रिटिसिज्म के बारे में पता होना ज़्यादा ज़रूरी है, मतलब हिस्ट्री पता होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्योंकि ये जो 1920 का टाइम था जब न्यू क्रिटिसिज्म चला था, और 1920 से लेकर 1950 तक चला था न्यू क्रिटिसिज्म। तो 1920 में ज-, जो है, 1920 में बहुत ज़्यादा आइडियोलॉजी में चेंज आया था। 1920 से पहले आइडियोलॉजी कुछ और थी। तो इसमें क्या चेंज आया था कि जो लिटरेरी वर्क होता है, मतलब एक पीस होता है लिटरेरी, अ, जैसे कोई भी पोइम हो गई, ड्रामा हो गया, नॉवल हो गया, तो हम जो है उसको 1920 से पहले एज अ वर्क देखते थे, और ऐसा वर्क देखते थे जिसकी वो जो होता था एक क्लोज एंडेड वर्क होता था, मतलब एक फिजिकल ऑब्जेक्ट की तरह हम उसको समझते थे, एक बुक की तरह। तो अगर आप जो है इस वर्क के साथ जो है कुछ मतलब, अ, कुछ भी नहीं कर सकते हैं, आप इस वर्क को जो है चेंज नहीं कर सकते हैं जरा भी। जैसा कि अगर किसी राइटर ने जो है पोइम लिखी है तो आपको उस पोइम को जो है उसी तरीके से पढ़ना पड़ेगा जैसे राइटर ने लिखी है, आप उसमें जो है कुछ भी चेंज नहीं कर सकते हैं।
आपको उसको वैसे ही समझना पड़ेगा जैसे मतलब आप जो है सोशल और कल्चरल कॉन्टेक्स्ट की हेल्प ले सकते हैं कि उस टाइम जो था सोसाइटी कैसी थी, कल्चर कैसा था, उसकी हेल्प ले सकते हैं, लेकिन आपको जो है उसका मीनिंग वही निकालना होगा जो कि मतलब जो राइटर ने उस टाइम लिखा होगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ 1920 के बाद जो है जो लिटरेरी पीस था उसको जो है एज अ टेक्स्ट देखा जाने लगा, वर्क नहीं। मतलब टेक्स्ट मतलब वो जो था इंटरप्रिटेशन के लिए ओपन था। अगर आप जो है उस लिटरेरी पीस का जो है मतलब कुछ और मतलब निकालना चाहते हैं, आप उसको अलग तरीके के साथ समझना चाहते हैं, तो आप उसको समझ सकते हैं। तो ये जो टेक्स्ट था इसके ऊपर जो है इतने क्लोजली जो है किसी ने भी इतना फोकस नहीं किया था। जो न्यू क्रिटिक्स जो न्यू क्रिटिक्स थे उन्होंने जो है वर्क को जो है वर्क की तरह नहीं देखा, उन्होंने जो है इसको टेक्स्ट की तरह देखा और इन्होंने जो है इसकी लैंग्वेज के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया, जो टेक्स्ट है उसकी लैंग्वेज के ऊपर। तो यही चीज़ जो है Structuralism से जुड़ी हुई है कि हर चीज़ का जो है स्ट्रक्चर होता है और वैसे ही जो है लैंग्वेज में भी स्ट्रक्चर होता है, ये हम आगे पढ़ेंगे लैंग्वेज का। तो उसके बाद जो है लेकिन ये जो न्यू क्रिटिसिज्म का टाइम था ना 1920 से लेकर के 50 तक, न्यू क्रिटिसिज्म ने जो है बहुत सारे ऐसे एरियाज थे उनको ओपन छोड़ दिया था, मतलब उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया था। तो जिस कारण से जो है वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद जो है Structuralism आना स्टार्ट हो गया, मतलब हम जो है न्यू क्रिटिसिज्म से जो है Structuralism की तरफ बढ़ना स्टार्ट हो गए। तो सबसे पहले जो है Structuralism की शुरुआत हुई फ्रांस से, और इसकी शुरुआत किसने की? Ferdinand de saussure ने। तो ये जो है बहुत बड़े ग्रेट मास्टर थे, इन्होंने Structuralism के बारे में दुनिया को बताया। इनको जो है फादर ऑफ मॉडर्न linguistic भी कहा जाता है। तो इन्होंने जो है linguistic के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया है। linguistic होता है लैंग्वेज की स्टडी करना, तो इन्होंने जो है linguistic में ही ये सारी बातें बताई हुई है। ये जो Structuralism है linguistic की स्टडी में ही दिया हुआ है। जो इनकी एक बुक है बहुत ही फेमस, वो है कोर्स इन जनरल linguistic, जो कि इन्होंने दी थी, जो कि इन्होंने सारी थ्योरीज दी हुई है इस बुक में। लेकिन ये जो वर्क है ना इसको इन्होंने पब्लिश नहीं करवाया था, इन्होंने कभी कोई बुक लिखी नहीं थी। तो अब आप सोच रहे होंगे कि अगर इन्होंने कोई बुक लिखी नहीं तो इनकी बुक छपी कैसे? तो इनके कलीग और फ्रेंड ने जो है मिल करके इस बुक को जो है छपाया था। मतलब जो इनके स्टूडेंट को ये पढ़ाते थे यूनिवर्सिटी में, उस उनके जो नोट्स थे उन नोट्स से इस बुक को जो है तैयार किया गया है। तो इनका जो है बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है Structuralism की फील्ड में। लेकिन इन इन्होंने जब ये मतलब इनका वर्क था तब इनको पता नहीं था कि मतलब ये आगे चल करके इतना फेमस होगा। तो उसके बाद जो है इनके बाद बहुत से ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया Structuralism की फील्ड में, मतलब इनका वर्क देख करके, इनके वर्क की हेल्प से। जैसे कि क्लॉडी लेविस स्ट्रॉस थे जो कि एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे, बाद में जो है रोलेड बार्थ थे, उन्होंने जो है जो लिटरेरी क्रिटिक्स थे। तो इन सब ने जो है Structuralism की फील्ड में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया अपना, जो फर्डिनेंड है उनके बाद में। तो सबसे पहले हम जो है फर्डिनेंड की थ्योरीज ही पढ़ेंगे। यहाँ पर इन्होंने Structuralism के बारे में क्या बताया है।
तो अब हम जो है इनकी थ्योरीज पढ़ेंगे जो इन्होंने Structuralism में दी हुई है। तो क्योंकि इन्होंने linguistic की बुक थी इनकी, linguistic मतलब लैंग्वेज की स्टडी, तो आप यहाँ पर कंफ्यूज मत होना। यहाँ पर जो है इन्होंने लैंग्वेज के बारे में ही सब कुछ बताया हुआ है, एक लैंग्वेज के बारे में, लैंग्वेज कैसे काम करती है। तो इन्होंने कुछ थ्योरीज दी हुई हैं जो बहुत ही फेमस है और आपके इग्नू के सिलेबस में जो है वो दी हुई है। जैसे आपकी फर्स्ट है langue और parole, और जो सेकंड है वो है sign, और थर्ड है बाइनरी अपोजिशन, और जो फोर्थ है वो है सिंक्रॉनिक एंड diachronic. तो इन सारी थ्योरीज को हम जो है एक एक करके पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि इन्होंने जो है एक नया तरीका दे दिया ह्यूमन लैंग्वेज को स्टडी करने का इन सारी थ्योरीज की हेल्प से। तो ये थ्योरीज हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि इन्होंने ह्यूमन लैंग्वेज को स्टडी करने का तरीका दिया। इन्होंने स्टडी किया कि जो चेंज आते हैं लैंग्वेज में पूरे टाइम में, डिफरेंट डिफरेंट टाइम में, इन्होंने बताया कि कैसे जो है टाइम के अकॉर्डिंग वर्ड का मतलब चेंज हो जाता है, मतलब बहुत सी चीज़ें जो है, जो वर्ड है वो लैंग्वेज है वो चेंज होती रहती है। तो सबसे पहले हम जो है जो हमारे फर्स्ट थ्योरी है langue और parole, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो saussure ने यहाँ पर जो है langue को क्या बताया है, langue जो है बहुत ही ईजी है, कंप्लीट ग्रामेटिकल सिस्टम, मतलब जो लैंग्वेज होती है उसका एक बहुत बड़ा सिस्टम होता है। तो सेट ऑफ जो रूल है उसको जो है langue बोला है, जो कि एक पर्टिकुलर linguistic कम्युनिटी उसको यूज़ करती है। मतलब आप ऐसा समझ सकते हैं कि किसी भी लैंग्वेज का जो बड़ा सा सिस्टम है, मतलब उसका ग्रामर है, उसकी सारी की सारे उसका मतलब वो फंक्शन कैसे करेगी, हम उसको यूज़ कैसे करेंगे, तो वो तरीका जो है langue कहलाता है। और parole जो है हम उसको जो है डेली लाइफ में कैसे यूज़ करेंगे, जैसे हम पर्टिकुलर इंडिविजुअल की जो स्पीच है, मतलब जो बोलेगा, मतलब अब जो व्यक्ति है वो सब कुछ एक ही टाइम में यूज़ थोड़ी करेगा, कुछ ही चीज़ें यूज़ करेगा, लेकिन उसको जो है डेली लाइफ में यूज़ करेगा एज अ स्पीच। तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि ये जो ग्रामेटिकल सिस्टम है उसको langue कहा गया है, और जो स्पीच है जो हम डेली लाइफ में बोलते हैं उसको parole कहा गया है। तो जो लैंग्वेज में डिफरेंस आते हैं, सबसे पहले जो saussure थे इन्होंने सबसे पहले एनालाइज करना स्टार्ट किया कि एक व्यक्ति के बोलने के तरीके से, मतलब एक व्यक्ति के बोलने में कितना डिफरेंस आया हुआ है। तो सबसे पहले इन्होंने यहाँ से स्टार्ट किया, parole से स्टार्ट किया इन्होंने कि वर्ड का एवोल्यूशन की स्टडी की और उसको जो है लिंक किया सोशल, पॉलिटिकल और कल्चर फैक्टर के साथ, मतलब सोशली और पॉलिटिकली कितना चेंज आया है उस वर्ड में। तो saussure ने यहाँ पर समझा कि एक व्यक्ति की जो स्पीच है वो बहुत सारी हो सकती है, डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है हर लैंग्वेज में, मतलब हर लैंग्वेज में जो स्पीच है ना वो डिफरेंट होगी। तो कोई भी linguistic जो है, जो मतलब जो स्टडी करेगा इसको, उसके लिए जो है इन सब चीज़ों को स्टडी करना आसान नहीं है, पॉसिबल नहीं है। जो सारी की सारी स्पीच है, जितनी भी स्पीच है दुनिया में, उनको वो स्टडी नहीं कर सकता है। बल्कि जो linguistic है, जो लिंग्विस्ट है, उसको एक चीज़ ये करनी होगी कि उसको जो है जो सिस्टम है उसको स्टडी वो कर सकता है।
मतलब कि जो मतलब पैरोल है उसको स्टडी करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाएगा हर linguistic के लिए। लेकिन जो सिस्टम है लैंग्वेज का, मतलब जो एक कंप्लीट सिस्टम होता है उसको स्टडी करना पॉसिबल है हर linguistic के लिए, क्योंकि हर लैंग्वेज में जो है एक सिस्टम होता है। जैसे hindi है उसका भी अपना ग्रामर है, जो इंग्लिश है उसका भी अपना ग्रामर है, हर लैंग्वेज में पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर होता है। तो ये जो कॉमन चीज़ें हैं ये हर लैंग्वेज में होती है। तो इस इस कारण से हम अगर एक लैंग्वेज की स्टडी भी करते हैं तो उनको जो है हर हर लैंग्वेज की जो डिफरेंसेस है, जो चेंजेस है वो समझ में तो आएंगे। तो यहाँ पर इन्होंने कहा कि हमें जो है लैंग की स्टडी करनी होगी। तो ये जो ये जो शिफ्ट था ना पैरोल से लैंग की तरफ, पहले इन्होंने पैरोल की स्टडी करना स्टार्ट किया, लेकिन इन्होंने बाद में बोला कि लैंग की स्टडी की तरफ। तो ये जो था मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन माना जाता है saussure का मॉडर्न linguistic ऑफ Structuralism में। तो अब saussure ने जो है पैरोल को छोड़ के लैंग की स्टडी करना स्टार्ट कर दिया जब इन्होंने, तो इन्होंने यहाँ पर अपना पॉइंट आगे रखा कि जो लैंग है उसका उसको जो है वो है एक सिस्टम ऑफ sign. तो जो सेकंड थ्योरी है वो है sign वाली। तो इन्होंने कहा कि ये जो है एक सिस्टम ऑफ sign है। तो अब हम सेकंड जो है सिस्टम ऑफ sign पढ़ेंगे। तो अब जो saussure थे वो ट्राई कर रहे थे जो लैंग था, मतलब जो सिस्टम है लैंग्वेज का, उसके स्ट्रक्चर को समझने की, उसकी स्टडी करने की। तो जिससे यहाँ पर इनको पता चला कि ये जो लैंग है इसकी जो यूनिट है, मतलब यूनिट से ही बना होता है ना बड़ा स्ट्रक्चर, तो उसकी यूनिट है sign. तो अब हम जो है sign की स्टडी करेंगे। तो sign को भी इन्होंने जो है दो पार्ट में डिवाइड किया है। sign जो है एक होता है सिग्निफायर, एक होता है सिग्निफाइड लैंग्वेज में। तो सिग्निफायर क्या होता है सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। तो सिग्निफायर जो है, जो एप्पल और कैट यहाँ पर आप लिखा हुआ देख रहे हैं, जैसे अगर आप एप्पल लिखा हुआ देखते हैं तो आपके दिमाग में झट से एक इमेज बनती है एप्पल की, मतलब एप्पल कैसा दिखता है या कैट कैसी दिखती है, या फिर आपके सामने अगर कोई एप्पल या कैट बोलता है तो आपके दिमाग में एकदम से मेंटल कॉन्सेप्ट आ जाएगा कि कैसा दिखता है। तो ये जो हम लिख के या बोल के करते हैं, जैसे एप्पल जो है तो उसको बोलते हैं सिग्निफायर, लिख के और बोल के कर रहे हैं। और ये जो इमेज हमारे दिमाग में बन रही है, मेंटल कॉन्सेप्ट हमारे दिमाग में आ रहा है, ये वर्ड सुनते ही एप्पल हमारे दिमाग में एप्पल की पिक्चर आ रही है, कैट की पिक्चर आ रही है, इसको बोलते हैं सिग्निफाइड। लेकिन इधर जब हमने एप्पल बोला, मतलब सिग्निफायर बोला, तो आपके दिमाग में जो है डिफरेंट डिफरेंट इमेज आ सकती है एप्पल की। मतलब किसी के दिमाग में गोल्डन एप्पल आ सकता है जो ग्रीन वाला है, किसी के दिमाग में रेड एप्पल आ सकता है, जैसे कैट हो गया, कैट बोल दिया तो किसी के दिमाग में ब्लैक कैट, किसी के दिमाग में व्हाइट, किसी के दिमाग में ब्राउन। तो जो इनका जो कॉन्सेप्ट है सिग्निफायर और सिग्निफाइड, मतलब एक दूसरे के साथ बिल्कुल जुड़ा हुआ नहीं है। तो ये दोनों जो है हर एक के दिमाग में अलग-अलग आ सकते हैं, इनका कोई फिक्स्ड मीनिंग नहीं है। मतलब जो बोलेंगे तो सामने वाला बिल्कुल सेम वैसा ही सोचेगा, जो मतलब अटैच नहीं है एक दूसरे से, जो सिग्निफायर और सिग्निफाइड है, तो ये दोनों डिफरेंट डिफरेंट है। जैसे saussure कहते हैं कि सिग्निफायर जो है saussure के हिसाब से जो है सिग्निफाइड से जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब ये जो वर्ड है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि ये जो वर्ड है ना ये कभी भी चेंज नहीं होता है। इसका जो सिग्निफाइड है मतलब जो मेंटल इमेज है वो डिफरेंट डिफरेंट जगह पर चेंज होती रहती है। जैसे फॉर एग्जांपल फेयर, आपको पता होगा फेयर का मतलब होता है गोरा, आज हम गोरा लेते हैं, लेकिन जो फेयर था वो पहले के टाइम में जो है फेयर का मतलब होता था ब्यूटीफुल के लिए यूज़ किया जाता फेयर, लेकिन आज इस वर्ड को जो है ब्यूटीफुल के लिए यूज़ नहीं करते हैं। ब्यूटीफुल के लिए हम जो है ब्यूटीफुल या हैंडसम का यूज़ करते हैं, तो फेयर का यूज़ आज हम गोरे के लिए करते हैं। तो कैसे जो है सिग्नि वर्ड सेम रहा, मतलब जो सिग्निफायर है वो सेम रहा, लेकिन इसका सिग्निफाइड जो मेंटल कॉन्सेप्ट है वो चेंज हो गया। तो सस्योर भी यहाँ पर यही कहते हैं कि जो सिग्निफायर है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो सिग्निफाइड से, मतलब सिग्निफाइड हमारा चेंज होता रहता है। तो सस्योर यहाँ पर कहते हैं कि ये जो सिग्निफायर और सिग्निफाइड है ना, इन दोनों के बीच में जो है आर्बिट्रेरी जो आर्बिट्रेरी रिलेशनशिप है इन दोनों के बीच में, ये जो सिग्निफायर और सिग्निफाइड है, मैं यहाँ पर आर्बिट्रेरी लिखना भूल गई हूँ तो आप लिख लीजिएगा। मतलब कि जो वर्ड है उसका जो मीनिंग है वो डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है। जैसे अगर आपको कोई चम्मच बोल रहा है तो आप जो है उसका मतलब जो है, अब चम्मच तो आप कोई उसका मतलब स्पून से लेगा, मतलब खाने वाला चम्मच लेगा जिससे हम खाना खाते हैं, और दूसरा व्यक्ति उसको समझेगा कि किसी की चमचागिरी करना, किसी का चमचा होना। तो इसके कैसे मतलब एक चम्मच का जो है डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग हो सकते हैं। और एक और एग्जांपल मैं आपको देती हूँ, जैसे गॉड हो गया, तो गॉड हो गया, अब हर एक लैंग्वेज में जो है गॉड का मीनिंग जो है अलग अलग होता है। अब गॉड से कोई जो है शिवा, जो हिंदू है वो शिवा या कृष्णा समझेंगे, मुस्लिम जो है अल्लाह समझेंगे, क्रिश्चियन जो है गॉड की इमेज उनके दिमाग में आएगी। तो मेंटल जो कॉन्सेप्ट है वो सबके दिमाग में अलग अलग बनेगा। तो यहाँ पर जो है सस्योर वही कहते हैं कि सिग्निफायर और सिग्निफाइड जो है वो आर्बिट्रेरी है, इनका कोई फिक्स्ड मीनिंग नहीं है इन दोनों के बीच में कि हाँ वो सदियों तक वही चलता रहेगा। मतलब एक अगर कुछ साल पहले कोई चीज़ कुछ और आ, समझी जाती है तो कुछ सालों के बाद वो जो है चेंज हो सकती है, लेकिन जो सिग्निफायर है, जो वर्ड है वो सेम वही रहेगा। तो वैसा ही यहाँ पर सस्योर कहते हैं कि जो डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज है, जैसे हमारी लैंग्वेज में आ, हम जो है बिल्ली को कैट कहते हैं, तो अगर किसी को इंग्लिश नहीं आती है तो वो कैट, अगर उसके सामने कोई कैट बोलेगा तो उसके दिमाग में बिल्ली की इमेज नहीं आएगी। लेकिन अगर कोई बिल्ली बोलता है तो जैसे कोई इंडियन है उसको बिल्ली समझ में आ जाएगा। लेकिन आ, मतलब जो अलग अलग वैसे ही हर एक लैंग्वेज में जो है जो सिग्निफाइड होता है और जो सिग्निफायर है वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। तो इनमें जो है कोई मतलब फिक्स्ड रिलेशन नहीं है कि ये जो बिल्ली है इसको हम लोगों ने मतलब इसको एक नाम दे दिया हम लोगों ने, यहाँ पर सस्योर कहते हैं कि कैट बोल दिया इंग्लिश लैंग्वेज वालों ने, तो ये जो है मतलब सदियों से जो है इसको जो है मतलब हिस्टोरिकल और कल्चरली इसको जो है कैट ही बोला जा रहा है, तभी हम जो है इसको कैट समझ लिया है। ये खुद को, चाहे ये चार पैरों वाला एक फरी जानवर है, ये खुद को कुछ भी समझ सकता है। ये कैट ना समझे खुद को, खुद को समझे कि ये कोई लॉयन है या फिर कोई डॉग है या फिर कुछ और है, लेकिन हमने तो इसको नाम दे दिया है कैट। तो इसीलिए जो है सिग्निफायर और सिग्निफाइड जो है बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, मतलब ये जो दोनों जो है एक दूसरे के साथ फिक्स्ड नहीं है इनके मीनिंग।
तो आई होप आपको जो है sign वाली जो थ्योरी है वो बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी, जो सिग्निफायर और सिग्निफाइड है, क्योंकि ये जो है पेपर में काफ़ी बार पूछी जाती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो जो नेक्स्ट थ्योरी है वो है बाइनरी अपोजिशन। तो बाइनरी अपोजिशन क्या है? saussure कहते हैं कि जो बाइनरी अपोजिशन है ये हमें एक इंसाइट देती है, इंटरेस्टिंग इंसाइट Structuralism को जो है अच्छे से समझने की। इसकी हेल्प से हमें जो है Structuralism बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो बाइनरी का मतलब यहाँ पर है, जो बाइनरी है उसका मतलब है ड्यूअल और पेयर्स, मतलब इन्वॉल्विंग पेयर्स, मतलब जोड़ा। तो यहाँ पर जो है और अपोजिशन इसके साथ जो लगा हुआ है, आप समझ सकते हैं कि अपोजिशन का मतलब होता है अपोजिट, उल्टा। तो पेयर जो कि मतलब अपोजिट स्टेट में होता है, जो कि एक दूसरे से बिल्कुल अपोजिट है। मतलब हमें वर्ड तभी अच्छे से समझ में आता है जब हमें उसका अपोजिट वर्ड पता होता है। जैसे यहाँ पर आप फॉर एग्जांपल देख सकते हैं ब्लैक वाइट, तो आपसे अगर कोई पूछेगा वाइट क्या है तो आप कहेंगे जो ब्लैक नहीं है। तो अगर आपसे कोई पूछेगा डे क्या है तो आप कहेंगे जो नाइट नहीं है, मतलब जो अंधेरी रात नहीं है। तो कोई पूछेगा गुड क्या है तो आप कहेंगे कि जो बैड नहीं है, जो बुरा नहीं है। तो लाइट क्या है तो जहाँ पर कोई अंधेरा नहीं है। सब्जेक्ट क्या है जो ऑब्जेक्ट नहीं है, मतलब संजीव वस्तु क्या है जो निर्जीव नहीं है। गॉड का अपोजिट आप देख सकते हैं मैन। तो यहाँ पर जो है हर अपोजिट चीज़ से हमें जो है समझ में आती है, जो दूसरा वर्ड है वो समझ में आता है। तो इस तरह से ह्यूमन ने जो है अपने मतलब अपने कन्विंस कन्वीनियंस के हिसाब से जो है अपोजिट वर्ड को जो है ढूंढ लिया है। तो इसको जो है हम बाइनरी अपोजिशन थ्योरी कहते हैं। तो इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट थ्योरी है वो है सिंक्रोनिक और डाइक्रॉनिक। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि डाइक्रॉनिक और सिंक्रोनिक ये दोनों ही जो है ना किसी चीज़ की स्टडी करना होता है। मतलब जैसे लैंग्वेज की स्टडी हो गया तो उसमें चेंज देखना, तो एक तरह से जो चेंज आए होते हैं लॉन्ग टाइम में किसी चीज़ में वेरिएशन में वेरिएशन आई होती है चीज़ों में, तो उसको जो है हम लोग सिंक्रोनिक और डाइक्रॉनिक इन दोनों का मतलब सेम होता है, लेकिन इनमें जो है एक छोटा सा डिफरेंस होता है दोनों में। जो डाइक्रॉनिक है वो रेफर करता है to its study through its historical development, मतलब जो जब ए, जब हम लोग जो है एक डेटा की स्टडी करते हैं, उसको एनालाइज करते हैं over the period of time, मतलब उसका जितना भी पीरियड है उसको हम स्टडी करते हैं और उस डाटा में से हम जो है एक वर्ड होता है उसको उसके चेंज जो उस वर्ड में चेंज आया होता है उसको देखते हैं। जैसे पास्ट में कुछ और मीनिंग था लेकिन अब उसका जो है कुछ और मीनिंग हो गया है, तो उसे हम कहते हैं डाइक्रॉनिक linguistic, मतलब जो पूरे पास्ट से लेकर के ओवर द पीरियड उस वर्ड में चेंज आया है, ठीक है, पूरा का पूरा जो मतलब आज वो वर्ड बन गया है लेकिन उसमें जितना भी उसकी हिस्ट्री थी उसमें जो चेंज आया उसको कहते हैं हम लोग डाइक्रॉनिक linguistic.
तो अब जो हमारा सेकंड है वो है synchronic linguistic. तो synchronic linguistic आप देख सकते हैं relate to the study of particular period of time without considering past और प्रेजेंट। मतलब हम इसमें जो है जो डेटा है उसका जो पर्टिकुलर पीरियड है, मतलब एक पर्टिकुलर पीरियड है, जैसे 1950 से लेकर के 1960 के बीच में अगर हम किसी चीज़ की स्टडी करेंगे तो उसी पर्टिकुलर पीरियड की स्टडी करेंगे। और उसमें अगर हम जो है पास्ट के टाइम की स्टडी कर रहे हैं तो हम पास्ट के हिसाब से उसको एनालाइज करेंगे, अगर प्रेजेंट के हिसाब से उसको स्टडी कर रहे हैं तो प्रेजेंट के हिसाब से एनालाइज करेंगे। तो इसमें जो है मतलब जो पीरियड है मतलब वो पर्टिकुलर होता है, ओवर अ पीरियड नहीं होता है, जैसे डाइक्रॉनिक में होता है पूरा का पूरा पीरियड, लेकिन यहाँ पर जो है पर्टिकुलर पीरियड होता है, तो इसे जो है synchronic linguistic कहते हैं। तो आई होप आपको जो है ये बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा, ये जो थ्योरीज थी मैंने आपको बताई जितनी भी, ये जो थ्योरीज हैं जो भी मैंने आपको बताई ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, और sign वाली तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर समझ में आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.